Channel को सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब करने के बाद बगल में जो घंटे का आइकन है प्लीज़ आप इसे ज़रूर दबाएं ताकि आपको मेरी लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे सबसे पहले। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं NAMRATA BHADAURIAIndian YouTuber और आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है। तो दोस्तों आज मैं आपके लिए बिल्कुल होम रेमेडी नुस्खा लेकर के आई हूँ। दोस्तों आपको ये बिल्कुल सामग्री आपके घर में ही मिल जाएगा, आपकी किचन में मिल जाएगा दोस्तों। और आप इस सामग्री को, आप होम रेमेडी को यूज करेंगे दोस्तों तो आपको बहुत ही फ़ायदा होने वाला है। तो दोस्तों आप वीडियो में बने रहिए और दोस्तों आप इस वीडियो को पूरा देखिए। अगर आप इस वीडियो को पूरा नहीं देखेंगे, आपने बिल्कुल भी स्किप किया वीडियो, तो दोस्तों आपको ये नुस्खा समझ में बिल्कुल नहीं आएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। और दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले प्लीज़ आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और दोस्तों वीडियो शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और दोस्तों वीडियो अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर देना। और दोस्तों सब्सक्राइब करने के कोई पैसे नहीं लगता है, ये बिल्कुल एकदम से फ्री है। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो ये देखिए दोस्तों यहाँ पे मैंने लिया है जीरा। ये जीरा दोस्तों सभी के मसालदानी में उपलब्ध होता है किचन में। तो दोस्तों वीडियो में बने रहिए। और दोस्तों आज के इस आज मैं आपको इस वीडियो में एक ऐसा चूरन बना के दिखाऊंगी कि दोस्तों आप उस चूरन को अगर रोज यूज करेंगे तो दोस्तों इससे आपको क्या क्या फ़ायदा मिलेगा मैं आपको बताती हूँ। दोस्तों इससे आपको कब्ज में फ़ायदा मिलेगा, इससे आपका वजन कम होगा, इससे डायबिटीज कंट्रोल होगी। और दोस्तों इससे आपकी जो बादी होती है, जो बॉडी में बादी हो जाती है, पूरे शरीर में कहीं भी बादी हो जाती है, वो बादी भी इससे सही होगी। तो दोस्तों इस तरीके करीबन चार पांच चीज़ें आपकी सही होगी। तो देखिए दोस्तों कितना बेनिफिट्स है इस चूरन से। दोस्तों इस चूरन से आपको पांच तरीके के बेनिफिट्स होंगे, एक चूरन से पांच बेनिफिट्स। तो चलिए दोस्तों वीडियो में बने रहिए, आगे मैं बताती हूँ इस जीरे में क्या क्या मिलाना है। तो दोस्तों ये देखिए यहाँ पे ये जीरा है और ये जीरा आपके किचन में हर समय उपलब्ध रहता है, चौबीस घंटे उपलब्ध रहता है। दोस्तों ये जीरा वही वाला है जो आप सब्जियों में यूज करते हैं। तो दोस्तों आपको पता होगा इस जीरे का पानी पीने से आपका वजन कम होता है या इस जीरे के पाउडर का फंकी लगाने से आपका वजन कम होता है। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने जीरा ले लिया है। अब दोस्तों इसके साथ में हम लेंगे ये मेथी दाना। तो देखिए दोस्तों आपको मेथी दाना के बारे में भी पता होगा। दोस्तों मेथी दाना जहाँ पे हमारे शरीर में कहीं भी किसी भी हिस्से में अगर बात रोग लगा है तो दोस्तों इससे बात शांत हो जाता है, यानी कि जो बादी हो जाती है इस बॉडी में तो वो बादी बिल्कुल इससे मर जाती है, बादी खत्म हो जाती है दोस्तों। तो ये मेथी उसके लिए है। मैं आपको बताती हूँ इसके साथ में तीसरा इंग्रेडिएंट्स क्या लेना है दोस्तों। ये दोस्तों मैंने लिया है सौंफ, आपको दिख रहा होगा, ये दोस्तों मैंने सौंफ लिया है। इस सौंफ से दोस्तों जो हमारे पेट में जो कुपच हो जाती है, यानी कि अफारा लग जाता है, ये अफारा इस सौंफ से कम होता है दोस्तों। जैसे दोस्तों जैसे कि आप जानते होंगे किसी किसी को पेट में जैसे हल्का फुल्का भी खा लेते हैं तो उनका पेट में अफारा हो जाता है, जैसे उन्होंने बहुत खा लिया हो। तो दोस्तों ये उस चीज़ में ये सौंफ फायदा करता है। अब चौथा इंग्रेडिएंट्स मैंने दोस्तों यहाँ पे लिया है अजवाइन। ये सारी सामग्री दोस्तों आपको अपनी किचन में ही मिल जाएंगी।
तो ये चौथा इंग्रेडिएंट्स मैंने अजवाइन लिया दोस्तों। इस अजवाइन से अगर किसी की गैस बनती है, किसी की कब्ज रहता है दोस्तों, ये सारी चीज़ें इसी से सही हो जाती हैं। और दोस्तों किसी के गैस बन जाती है तो कभी-कभी ऐसा होता है कि आप कोई भी दवा खा लें, कोई भी आप इलाज कर लें, एलोपैथिक इलाज कर लें, दोस्तों आपको आराम नहीं मिलता है। पर दोस्तों इस इंग्रेडिएंट से आपको पूरा फुल आराम मिलेगा गैस में, कब्ज में। इस चूरन से आपका पेट बिल्कुल अच्छा हो जाएगा, बिल्कुल साफ हो जाएगा दोस्तों। और इस चूरन के खाने से आपको दोस्तों ये जो सामग्री मैं आपको दिखा रही हूँ तो इसमें से कितना यूज करना है मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगी, आप वीडियो में बने रहिए। तो दोस्तों यहाँ पे हो गया ये अजवाइन। और अब हम पांचवा इंग्रेडिएंट्स लेंगे ये काला नमक, यानी कि ब्लैक सॉल्ट। तो दोस्तों ये काला नमक आपको मार्केट में बड़े आराम से मिल जाएगा दोस्तों, आप पसारी की दुकान पर जाइए, आपको बड़े आराम से इजी वे में मिल जाएगा दोस्तों। और ये दोस्तों हर वैद्य के अगर आप जाएंगे तो हर चूरन में, हर आयुर्वेदिक दवा में ये काला नमक यूज किया जाता है। तो दोस्तों आप बाजार जाएंगे तो वहाँ से आप चाहे तो ये तरीके से काला नमक ले लीजिए, और अगर आपको इसका पाउडर चाहिए तो इसका पाउडर भी मार्केट में मिलता है। तो ये देखिए दोस्तों मैंने ब्लैक सॉल्ट का पाउडर बना लिया है। इस काले नमक से मैंने ये वाला पाउडर तैयार किया है। तो दोस्तों ये वाला नमक, अगर आपको इस वाले काले नमक का आपको अगर वीडियो चाहिए तो दोस्तों मैं ये कल तक आपको ये वीडियो अपलोड कर दूंगी। तो दोस्तों आप ये वीडियो कल देख लीजिएगा। अगर आपको होममेड नमक चाहिए, यानी आप ये नमक घर में तैयार करना चाहते हैं दोस्तों, बिल्कुल शुद्ध नमक तैयार करना है दोस्तों, तो आपको कल वीडियो मिल जाएगा। तो ये देखिए दोस्तों यहाँ पे मैंने ये काला नमक तैयार कर लिया है। आप देख सकते हैं इसका कलर भी हल्का काला सा है, यानी कि आप जब पाउडर बनाएंगे तो इसका कलर आपको हल्का काला मिलेगा। तो ये देखिए दोस्तों, तो इस तरीके से हम ये पांचों इंग्रेडिएंट्स यूज करेंगे। अब इस इनमें से हमें कितना इंग्रेडिएंट्स इसमें यूज करना है दोस्तों, कितना हमें इंग्रेडिएंट्स लेना है, तो चलिए मैं आपको आगे वीडियो में बताती हूँ। दोस्तों आप वीडियो बिल्कुल स्किप ना कीजिएगा, आप पूरा वीडियो देखिएगा, नहीं तो दोस्तों आपको ये समझ में नहीं आएगा कि आपको कितनी क्वांटिटी में ये सारी चीज़ें लेनी है। तो ये देखिए मैंने अजवाइन को इस बाउल में कर लिया है। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ इसमें से हमें कितना कितना यूज करना है सारी सामग्री में से। तो चलिए सबसे पहले मैं यहाँ पे एक खाली बाउल लूँगी। अब दोस्तों इसमें हम सबसे पहले लेंगे ये मेथी दाना। तो यहाँ पे मैं मेथी दाना दो चम्मच लूँगी। अगर दोस्तों आपको इस टाइप से आप दो चम्मच मेथी दाना ले लें। और अब हम यहाँ पे लेंगे दो चम्मच सौंफ, इसको भी हम ले लेंगे दो चम्मच, यानी कि बराबर क्वांटिटी इसकी रखनी है सौंफ और मेथी की। अब इसमें से दो चम्मच लेंगे हम जीरे का।
इस टाइप से आप दो चम्मच जीरे का ले लें। और अब हम लेंगे अजवाइन। अब अजवाइन को भी हम इसमें से डेढ़ चम्मच डालेंगे दोस्तों, क्योंकि अजवाइन गर्म होती है तो इसमें हम डेढ़ चम्मच अजवाइन रखेंगे। क्योंकि आपने अगर दो चम्मच मेथी और दो चम्मच जीरा और दो चम्मच सौंफ लिया है तो इसमें हम डेढ़ चम्मच अजवाइन का रखेंगे। अब इसमें हम डालेंगे काला नमक। ये देखिए दोस्तों, ये डालेंगे काला नमक। दोस्तों ये काला नमक आपको बहुत ही फ़ायदा करेगा, इससे आपको अफारा नहीं होगा। और दोस्तों बिल्कुल गैस वैस कुछ नहीं बनती है और इससे काफ़ी बेनिफिट्स हैं आपको। आप जब इस चूरन को यूज करेंगे दोस्तों तो आप खुद पाएंगे कि ये चूरन कितना अच्छा है। तो इसमें हम इस टाइप से डेढ़ चम्मच ये काला नमक डाल देंगे। अब इसको हम, इस इंग्रेडिएंट्स को हम, इस सामग्री को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो दोस्तों आप इस चूरन को ज़रूर बनाइएगा, इस तरीके से आप इसे मिक्स कीजिए। दोस्तों आपको अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। और दोस्तों चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना। और दोस्तों वीडियो शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, वीडियो ज़रूर शेयर करना अगर आपको अच्छी लगे दोस्तों। अब इस सामग्री को हम मिक्सर के ग्राइंडर को लेंगे, यानी कि जार को लेंगे और इस सामग्री को उसमें डाल देंगे जार में और इसका पाउडर बना लेंगे, मिक्सी की सहायता से पाउडर बना लेंगे। ये देखिए दोस्तों, मैंने यहाँ पे मिक्सी से पाउडर बना लिया है। अब दोस्तों इस पाउडर को आप कैसे खाएंगे, कैसे लेंगे, ये मैं आपको आगे वीडियो में बताती हूँ दोस्तों। तो ये देखिए दोस्तों, ये पाउडर बहुत ही अच्छा तैयार हो गया है और इसकी काफ़ी अच्छी खुशबू आ रही है। तो दोस्तों आप इस पाउडर को जब स्वयं बनाएंगे, खुद बनाएंगे, तो दोस्तों इसकी खुशबू को महसूस कर सकेंगे। और दोस्तों जब आप इसे बना करके खाएंगे तो दोस्तों आप इसका बेनिफिट देखेंगे कि कितना अच्छा बेनिफिट है और इसके पांच पांच बेनिफिट्स हैं दोस्तों। तो चलिए दोस्तों मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगी आपको किस तरीके से इस चूरन को लेना है। यानी कि आपको ये सारी सामग्री आपने पाउडर बना लिया है तो ये हमारा चूरन बनके तैयार हो गया दोस्तों। अब इस चूरन को आप कैसे लेंगे ये मैं आपको बताती हूँ। दोस्तों इस चूरन को आप दो तरीके से ले सकते हैं, आपको मैं वीडियो में दोनों तरीका बता देती हूँ। आपको जो सरल लगे उस टाइप से आप इस चूरन को यूज करें। तो ये देखिए दोस्तों, एक चम्मच आप चाहें तो इस तरीके से एक चम्मच चूरन, एक छोटा चम्मच आप चूरन लें और इस चूरन को आप सुबह खाली पेट फंकी लगा लें, यानी कि आप मुंह में डाल के और पीछे से पानी पी करके इसे आप निगल लें। तो दोस्तों इस चूरन को आप सुबह शाम खाली पेट लें। अब दूसरा तरीका ये है कि आप एक गिलास पानी ले लें गुनगुना, आप गुनगुना पानी लें और इसमें एक चम्मच चूरन डाल दें। ये ये देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ, ये चूरन एक चम्मच डाल दें इसमें गुनगुने पानी में। तो दोस्तों इसको अच्छे से मिक्स कर लें आप। तो ये देखिए हमारी शिकंजी बनके बिल्कुल तैयार हो गई है। अब आप इस शिकंजी को, यानी चूरन मिला के इस शिकंजी को आप सुबह शाम एक एक गिलास खाली पेट पी लें। तो दोस्तों आपको इसके बेनिफिट आपको अपने आप से पता चल जाएगा जब आप इस चूरन को बना करके खाएंगे।
और दोस्तों इस चूरन से आपको वजन भी कम होगा, आपका कब्ज भी खत्म होगा और आपकी शुगर भी कंट्रोल होगी। और दोस्तों आपका कुपच भी कम होगा, जो आपके अफारा लग जाता है अफारा भी कम हो जाएगा। दोस्तों इस एक चूरन से बहुत सारे बेनिफिट हैं। दोस्तों अगर मैं ज़्यादा बताऊंगी तो वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा, तो आप इस शिकंजी को आप यूज कीजिए। और दोस्तों अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें। और दोस्तों इस चूरन से आपकी बॉडी का दर्द भी खत्म हो जाएगा, यानी कि दर्द भी आपको महसूस नहीं होगा। और दोस्तों ये चूरन जब आप यूज करेंगे ना तो आपको अपना पेट ऐसा लगेगा कि बिल्कुल हल्का लगेगा कि जैसे आपने कुछ भी नहीं खाया है। आप खाना भी खा लेंगे तब भी आपको यही महसूस होगा कि आपने कुछ भी नहीं खाया, आपका पेट काफ़ी हल्का लगेगा। तो दोस्तों अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें और मुझे कमेंट्स बॉक्स में लिख करके बताइए कि आपको मेरा वीडियो कैसा लगा है। तो चलिए दोस्तों, अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करना दोस्तों बिल्कुल फ्री है। और मैं मिलती हूँ नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।